हर हर महादेव। तो आज आपको हम बताएंगे कि nag panchami क्यों मनाया जाता है और क्या है इसकी पौराणिक कथाएं। कुछ कथाओं के साथ मैं आपको आज बताने वाली हूँ कि nag panchami का महत्व क्या है हमारे हिंदू समाज में। महाभारत में जन्मेजय के नाग यज्ञ की कहानी है, जिसके अनुसार जन्मेजय के नाग यज्ञ के दौरान बड़े बड़े विकराल नाग अग्नि में जाकर जलने लगे। उस समय आस्तिक नामक ब्राह्मण सर्प यज्ञ रोककर नागों की रक्षा की थी। यह nag panchami की तिथि थी। और भी बहुत सारी मान्यताएं, बहुत सारी कहानियां हैं जो मैं आपको आगे कथा में बताऊंगी कि बहुत सारी कहानियां ऐसी है जो कि nag panchami से रिलेटेड है। और तो इसके लिए आपको मेरा वीडियो, वीडियो को पूरा देखना होगा और प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और हमें सपोर्ट करें ताकि मैं और भी आगे हर एक कथाओं से जुड़ी कहानी आपको लाऊं और बताऊं। nag panchami की कथा वन। इस दौरान नागों की रक्षा के लिए यज्ञ को ऋषि आस्तिक ने श्रावण मास की शुक्ल पंचमी के दिन रोक दिया और आग के तप से तक्षक को बचाने के लिए ऋषि ने उन पर कच्चा दूध डाल दिया। इस कारण तक्षक नाग बच गए। नाग तक्षक के बचने से नागों का वंश बच गया। हर साल सावन शुक्ल पंचमी के दिन nag panchami का त्यौहार मनाया जाता है। इस दिन नागों की पूजा की जाती है। मान्यता है कि nag panchami के दिन देवता की पूजा से भी मनोकामनाएं पूर्ण होती है और कुंडली काल, सर्प, सर्प दोष आदि दूर होते हैं। साथ ही सांपों के कारण होने वाले अनिष्ट भय का समापन हो जाता है। तो इसीलिए हम लोग उस दिन nag devta का पूजा करते हैं। कैसे हुई nag panchami मनाने की परंपरा, आइए जानते हैं। एक कथा के अनुसार नागों को सागर मंथन के समय जन्मेजय के यज्ञ के दौरान सभी नाग जलकर नष्ट हो गए थे। कालांतर में जब अर्जुन के पौत्र राजा परीक्षित के पुत्र जन्मेजय को पता चला कि उनके पिता की मृत्यु का कारण सर्पदंश था, तो उन्होंने नागों से बदला लेने की सोची और सर्प सत्र नाम के यज्ञ का आयोजन किया। इस दौरान नागों की रक्षा के लिए यज्ञ को ऋषि आस्तिक ने श्रावण मास की शुक्ल पक्ष की पंचमी के दिन रोक दिया और आग के तप से तक्षक को बचाने के लिए ऋषि ने उन पर कच्चा दूध डाल दिया। इस कारण तक्षक नाग बच गए। नाग तक्षक के बचने से नागों का वंश बच गया। मान्यता है कि तभी से nag panchami मनाई जाती है और इस दिन nag devta को दूध चढ़ाने की परंपरा चली आ रही है। nag panchami के लिए एक अन्य कथा और भी है के अनुसार समुद्र मंथन के समय बासुकी नाग को रस्सी बनाया गया था। जहां देवताओं ने बासुकी नाग के पूंछ पकड़ी थी, वहीं दानवों ने उनका मुंह पकड़ा था। मंथन से पहले विष निकला जिसे भगवान शिव ने कंठ में धारण किया और समस्त लोगों की रक्षा की। इसके बाद निकले अमृत को देवताओं ने को दिया। यह घटना सावन शुक्ल पंचमी तिथि को हुई थी। इसमें नागों।
के योगदान को याद करने के लिए nag panchami का पर्व मनाया जाने लगा। nag panchami के लिए एक अन्य कथा के अनुसार श्रावण शुक्ल पक्ष पंचमी को ही भगवान श्री कृष्ण ने वृंदावन के लोगों की जान कालिया नाग से बचाई थी। भगवान ने सांप के फन पर नृत्य कर भी किया था। इसके बाद वो नथिया कहलाए। तब से ही नागों की पूजा की परंपरा चली आ रही है। nag panchami से जुड़ी एक और कथा है इस प्रकार की। राजा के एक राजा के सात बेटे थे। सभी के विवाह हो चुके थे, लेकिन सबसे छोटे बेटे का कोई संतान नहीं हुई थी। इससे छोटी बहू को उनकी जिठानियां ताने मारती थी। इससे वह अक्सर रोने लगती। पति समझाता तो बहू का दुख कम नहीं होता था। इसी तरह समय बीतता रहा। एक दिन nag panchami से पहले उसे स्वप्न में आया। सपने में उसे पांच नाग दिखाई दिए। उसमें से एक ने उससे कहा, अरे पुत्री, कल nag panchami है। कल अगर तुम हमारा पूजन करे तो तुझे पुत्र रत्न की प्राप्ति हो सकती है। यह सुनकर वह जाग गई और पति को सारी बात बताई। इस पर पति ने कहा, इसमें कौन सी बड़ी बात थी? नाग पांच नाग दिखाई दिए हैं तो पांचों की आकृति बनाई बनाकर पूजन कर देना। लोग नाग लोग ठंडा भोजन करते हैं, इसलिए कच्चा दूध से उन्हें प्रसन्न करना। छोटी बहू ने ऐसा ही किया और नौ महीने बाद उसे पुत्र की प्राप्ति हुई। पंचमी जुड़ी एक और कथा है। एक किसान के परिवार में दो बेटे और एक बेटी थी। एक दिन खेत जोतते समय हल से नाग के तीन बच्चे मर गए। पहले तो नागिन खूब रोई, बाद में बदला लेने का संकल्प किया और रात में किसान, उसकी पत्नी, दोनों बेटों को डस लिया। अगले दिन सुबह वह किसान की बेटी को डसने चली तो उसने उसके सामने दूध रख दिया और हाथ जोड़कर क्षमा मांगने लगी। इससे प्रसन्न होकर नागिन ने किसान परिवार के सभी सदस्यों को जीवित कर दिया। इस दिन सावन शुक्ल पंचमी तिथि थी। तब से नागों के कोप से बचने के लिए nag panchami मनाया जाता है। nag panchami ग्रंथों के अनुसार nag panchami अनंत, बासुकी, पद्म, महापद्म, तक्षक, कुलीर, करकट, शंख, कलियां और पिंगल आदि नागों का ध्यान किया जाता है। और इस दिन घर के दरवाजे पर सांप की आठ आकृतियां बनाई जाती है और हल्दी, रोली, अक्षत से पुष्प चढ़ाकर सर्प का nag devta की पूजा की जाती है। इस दिन कच्चे दूध और में शक्कर मिलाकर nag devta का स्मरण कर अर्पित किया जाता है। पंचमी हिंदू का एक मुख्य प्रमुख त्यौहार है। हिंदू पंचांग के अनुसार सावन माह के शुक्ल पक्ष के पंचमी को nag panchami के रूप में मनाया जाता है। इस दिन nag devta या सर्प की पूजा की जाती है और उन्हें दूध से स्नान कराया जाता है। लेकिन कहीं कहीं दूध पिलाने की परंपरा चली आ रही है। नाग को दूध पिलाने से पाचन नहीं हो पाने से प्रत्युर्जता से उनकी मृत्यु हो जाती है। शास्त्रों में नागों को दूध पिलाने को नहीं बल्कि दूध से स्नान कराने की को कहा गया है। इस दिन नव नाग की पूजा की जाती है। आज के पावन पर्व में वाराणसी में नागकुआं नामक स्थान पर बहुत बड़ा मेला लगता है।
किंवदंती है कि इस स्थान पर तक्षक गरुड़ जी के भय से बालक रूप में काशी संस्कृत की शिक्षा लेने हेतु आए, परंतु गुरु पत्नियों के सखियों से तक्षक रूपी बालक के बारे में बतलाने के कारण गरुड़ जी की को इसकी जानकारी हो गई और उन्होंने तक्षक पर हमला कर दिया, परंतु अपने गुरुजी के प्रभाव से गरुड़ जी ने तक्षक नाग को अभय दान दिया। उसी समय से यहाँ nag panchami के दिन से यहाँ नाग पूजा की जाती है। यह मान्यता है कि जो भी nag panchami को नाग की पूजा अर्चना करेगा, नाग कुआँ का दर्शन करता है, उनकी जन्म कुंडली में सर्प दोष का निवारण हो जाता है। nag panchami के ही दिन अनेक गांवों में, कस्बों में कुश्ती का प्रोग्राम रखा जाता है। पंचमी का पर्व शिवजी के प्रिय nag devta की पूजा का विधान है। nag panchami के दिन नाग पूजा करना उत्तम माना जाता है। ऐसे में इसलिए हम हिंदू समाज के लिए nag panchami का त्यौहार खास महत्व रखता है। nag panchami सावन महीने में मनाई जाती है। सावन महीना भगवान शिव और नाग की पूजा के लिए सबसे उत्तम महीना माना जाता है। nag panchami के दिन nag devta को दूध चढ़ाने चढ़ाया जाता है, जिसके साथ ही इस दिन nag devta की विधिवत पूजा की जाती है। ऐसा माना जाता है nag panchami के दिन nag devta की पूजा करने से नाग दोष से मुक्ति मिलती है। इसके साथ ही जो भी इस दिन nag devta की पूजा करता है उसकी मृत्यु कभी सांप काटने से नहीं होती है। हर साल nag panchami सावन मास के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि दिन मनाया जाता है। तो फिर आपको जहाँ तक जानकारी था हमने बताया। प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब सपोर्ट करें।